जारखन के सियम हेमंत सुरेण की सरस्तारद जी हाँ आपने सही सुना सियम हेमंत सुरेण की सरस्तारद कर दी गई है चुनाव आयोग ने विधान सभा सरस्तारद की बता दे खनन मामले में चुनाव आयोग ने हेमंत सुरेण की सरस्तारद की है अब ऐसे में सियम हेमंत वो अपनी पतनी को मुख्य मंत्री बना कर फिर वो बिधान सभा का चुनाव लड़कर फिर वो चुनाव जितकर मुख्य मंत्री बन सकते हैं क्योंकि चुनाव आयोग ने चुनाव लड़ने से मना नहीं किया है सिर्फ उनकी सरस्ता रद कर दी गई है साथी साथ एक बड़ी खबर बता दे की जमेम ने सभी पार्टी बिधायकों को राची बुलाया है साम तक सभी बिधायकों को राची पहुँचने का निर्देश दे दिया गया है सुत्रों के अनुसार जैसे ही राजेपाल के हाथों सरस्ता रद करने की कौपी सियम हमन सुरेन को मिलेगी वैसे ही सियम हमन सुरेन राज भवन जाएंगे और वो अपना इस्थिपा देंगे उसके बाद 44 बिधायकों का समर्थन पत्र लिखीत तور पर पहले से इत्यार है जिसमें कांग्रेस, जेमेम और कुछ निर्दलिय बिधायकों का समर्थन है उनका समर्थन पत्र लेकर राजेपाल से तुरंद सरकार बनाने का दावा पेस करेंगे और फिर उसी बरहेट से नमांकन दाखिल कर चुनाव लड़ेंगे और फिर CM बने रहेंगे हालाकि आपको बता दे कि जारखंड CM ओफिस से ब्यान आया है कि राजेपाल को कोई रिपोर्ट नहीं भेजी गई है इस तरह के खबरे बेबुनियाद है बिजेपी का नेता जूट बोल रहे है ऐसे में हमें आप कोमेंट कर अवसे बताए कि जारखंड का आगला CM कौन होना चाहिए धन्यवाद